नमस्कार दोस्तों, ई सी टी सी टेक्निकल चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे आधार के बारे में। आधार में हम अपना Mobile number कैसे update करेंगे ये चीज़ देखेंगे। अगर आपके आधार में आपका कोई Mobile number रजिस्टर्ड नहीं है तो हम update कैसे करेंगे ये देखेंगे। आइए हम लोग देखते हैं स्टेप बाय स्टेप कि कैसे हम अपना नंबर Aadhar Card में अपने आधार नंबर पे update कर सकते हैं। तो फर्स्ट स्टेप से आपको पहला स्टेप है जो Aadhar Card का गवर्नमेंट का जो वेबसाइट है, आप वेबसाइट को देख लें एक बार। ये वेबसाइट है W W dot U I D A I dot G O V dot in. ये हमारा वेबसाइट है। इस वेबसाइट पे जाना है और एक्टिविटी हम स्टार्ट करते हैं। आप देखते रहिएगा, आप खुद भी अपना Mobile number चेंज कर सकते हैं इस वीडियो को देख के। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। आइए हम लोग देखते हैं। तो पहला स्टेप है My Aadhaar. हम वेबसाइट ओपन हुआ और वेबसाइट ओपन होते ही यहाँ पे हमको क्लिक करना है My Aadhaar पे, ठीक है। My Aadhaar में यहाँ पे एक ऑप्शन है आपका, क्लिक कीजिए order Aadhaar reprint, ठीक है। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद से नेक्स्ट हमारा स्टेप है order to Aadhaar reprint, ठीक है। क्लिक किए, पहला स्टेप है, हमने यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर फिल करना है जिसके अंदर आपको Mobile number डालना है, ठीक है। तो मैं एक आधार नंबर डाल रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट आधार नंबर मैंने फिल किया। अब ये कैप्चा फिल करना है, ठीक है। अब यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है my Aadhaar my mobile number is not registered, तो इस पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। इस पर क्लिक कर दिए। अब यहाँ पे आपको अपना Mobile number जो डालना है, जो रजिस्टर्ड मोबाइल करना है उसको डालिए यहाँ पे। अब जो रजिस्टर्ड करना है उसको मैं डाल रहा हूँ। ध्यान से Mobile number डालिएगा, आधार नंबर भी, ताकि आपको परेशानी ना हो। अब इस पे ओटीपी के लिए हमको सेंड करना है, सेंड फॉर ओटीपी।
अब ये ओटीपी जो आपने नंबर डाला है उसके अंदर ओटीपी के लिए वो चला गया। अब हम यहाँ पे जो हमारा सिक्स डिजिट का या ओटीपी आएगा उसको हम यहाँ पे फिल करेंगे, ठीक है। अब वेट करते हैं ओटीपी के। ओटीपी हम फिल करते हैं, ओटीपी आ गया, ओटीपी फिल करते हैं। ओटीपी फिल करने के बाद से अब ये हम नेक्स्ट सबमिट कर देते हैं। सबमिट कर रहे हैं, सबमिट हो गया। वेरीफाई और आधार डिटेल मेक पेमेंट। अब वेरीफाई करेंगे आधार डिटेल और पेमेंट भी करेंगे। इसके अंदर हमको पेमेंट भी करना पड़ेगा क्योंकि कुछ चेंजिंग के लिए Aadhar Card में आपको, आप यूआईडी सेंटर पे भी जाते हैं तो आपको ट्वेंटी रुपीज़ फिफ्टी रुपीज़ जो भी चार्ज किए जाते हैं, यहाँ पे भी सेम प्रोसेस करके चार्ज पे करके आपका जो न्यू प्रोसेस है वो पेमेंट हो जाएगा। अब आपको नेट बैंकिंग के थ्रू, पेटीएम के थ्रू, यूपीआई के थ्रू आपको ये अमाउंट पे करने हैं। तो ठीक है, आप पेटीएम से पे कर दे या यूपीआई से पे कर दे, आपको ये पे करने हैं, ठीक है। तो मैं इसको पे करके फिर आपको पे करके इसको आगे का प्रोसेस आपको पेटीएम के थ्रू मैंने पे कर रहा हूँ। सक्सेसफुल पेमेंट हो गया, ठीक है। ये आपका एक्नॉलेजमेंट आ गया कि आपने जो ट्रांजैक्शन, रिसिप्ट, अमाउंट, पेमेंट सारा डेटा आपके लिए आ गया। अब ये जो स्लिप है आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। स्लिप डाउनलोड हो गया। देखिए, इसको चेंज करने के लिए हमको फिफ्टी रुपीज़ पे करना पड़ेगा, तो ही हम जाके अपना Mobile number चेंज कर पाएंगे। ये देखिए, ये पूरा डेटाबेस आ गया, ये रिसिप्ट आ गया, रिसिप्ट नंबर आ गया, ट्रांजैक्शन अमाउंट, जो भी आपका आधार नंबर, ठीक है, ये हमारा रिसिप्ट आ गया और हमारा नंबर ये चेंज हो जाएगा within five to seven days, यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। Thank you for watching this channel.